Hi everyone, uh, this video is about uh, GS2 mains and its strategy and approach. उसको कैसे टैकल करना है, क्या चीज़ें हैं जो तुम्हें एक्स फैक्टर देगी और क्या चीज़ें हैं जो हाईली पॉसिबिलिटी चांसेस है कि तुम्हें अच्छे मार्क्स देगी, ठीक है। And basis on my personal experience last year और uh, इस बार वाले मेंस के अकॉर्डिंग, एंड मैं एक एक simple and straight forward strategy की बात करूँगा। बहुत सिंपल है, ज़्यादा मतलब इधर उधर नहीं करना है। इट्स जस्ट दैट कि तुम्हें उससे स्टिक रहना है। और अगर उसका एग्ज़ाम में, रियल एग्ज़ाम में अगर तुम सेवेंटी एटी परसेंट भी प्रोड्यूस कर पा रहे हो, दैट मीन्स कि आपका पेपर वेल एंड गुड गया है, मतलब उसके बियॉन्ड इतना पॉसिबल नहीं है। मेजरली आपको क्या करना है कि उसी डायरेक्शन में कंटेंट प्रिपेयर करना है, ताकि क्या होगा कि आपकी सारी चीज़ें कवर अप हो जाएगी। अब देखो प्रॉब्लम क्या है ना कि मैंने जी एस टू का भी स्पेसिफिकली यूट्यूब पे देखा था कल परसों कि क्या क्या मतलब अभी लोग स्ट्रेटजी बता रहे हैं। तो generally I have found this कि लोग जनरली सोर्सेज बता रहे हैं कि भाई सोर्सेज ये पढ़ लो, ये आर्टिकल्स कर लो, वो कर लो, लेकिन जो करना कैसे है एंड किस टाइप से UPSC पेपर दे रही है। फॉर एग्जांपल वो लोग क्या कर रहे हैं, जैसे एक चीज़ है कि जैसे ये लोग क्या कर रहे हैं, इंट्रा सब्जेक्ट कर रहे हैं, मतलब इंट्रा सब्जेक्ट का अंदर जैसे एक सब्जेक्ट है जी एस टू है, ठीक है, उसके दो टॉपिक्स हैं, जैसे प्रेशर ग्रुप्स हैं एंड एक टॉपिक मान लो आपका विमेन है, ठीक है, तो इनको आपस में मिला के एक क्वेश्चन बना रहे हैं, ठीक है। ये चीज़ देखना, ये इंट्रा टॉपिक और इवन इंट्रा सब्जेक्ट कर रहे हैं और इंटर सब्जेक्ट भी कर रहे हैं। ये मैं आपको आगे क्वेश्चंस में बताऊंगा 2023 वाले में कि ये लोग कैसे मतलब इतना एनालिटिकल पेपर बना रहे हैं। अगर तुमने अच्छे से इसको एनालिसिस किया है then then you will know कि जो हम लोग पहले एक सोचते थे ना, हमारी जो अंडरस्टैंडिंग थी जनरली लोग भी ऐसे ही बताते थे कि भाई दो पेज की नोट्स बना लो प्रेशर ग्रुप्स के, दो पेज के एनजीओ के बना लो और दो पेज के तुम्हारे एसएचजी के बना लो, इससे काम नहीं चलेगा। They can ask this SHG in G S three, ठीक है, S H G in G S four, S H G in G S one की उसने कैसे सोशल एम्पावरमेंट किया है G S one and G S three में कैसे उसने इंक्लूसिव ग्रोथ को बिल्ड किया है, गेटिंग दैट। तो you have to understand this thing कि एवरीथिंग इज इंटरलिंक्ड, ठीक है। और इस जो वीडियो में है मैं तुम्हें 2023 के लेटेस्ट वाले पेपर के अकॉर्डिंग समझाऊंगा कि how this interlinking of topic is reflected in G S two, G S one, G S three and G S four. अभी मैं जी एस टू का ले रहा हूँ। In subsequent videos if you like this videos तो आप प्लीज़ कमेंट कर लेना कि आपको क्या क्या चीज़ें मतलब जी एस वन, थ्री और फोर का भी इसी पैटर्न में if you want to know strategy तो मैं उनके ऊपर वीडियो बना दूंगा। बट द थिंग इज़ कि इसमें आपको अच्छे से एक तो सिलेबस को समझना है, एक उनके क्वेश्चन को नेचर को समझना है। जैसे तुमने जनरली देखा होगा कि जो स्टेट पीसीएस होता है उसमें क्या होता है कि जैसे दे आर आस्किंग कि बजट क्या है, ठीक है, सिंपल क्वेश्चन, सिंपल कंसेप्ट है, ठीक है। ये एक मतलब बेसिक फर्स्ट लेवल की अंडरस्टैंडिंग है। सेकंड में वो लोग क्या पूछेंगे कि बजट का एनालिसिस कर लो इस साल के बजट का, ठीक है, ये तुम्हारा एक एक सेकंड लेवल का हो गया कि उन्होंने एनालिसिस पूछ लिया, ठीक है। फिर एक कोर लेवल पे आता है कि जो बजट मेकिंग प्रोसेस है, बजटरी प्रोसेस है, वो कैसे पब्लिक फाइनेंस मैनेजमेंट को इंश्योर करती है, मतलब उस टाइप का कुछ थोड़ा सा एनालिटिकल। UPSC क्या करेगी, उस बजट को अपने किसी टॉपिक से लिंक कर देगी, जैसे वीमेन को लिंक कर देगी, या बोलेगी कि बजट पॉवर्टी कैसे रिमूव करता है, समथिंग लाइक, या कैसे वो इंक्लूसिव ग्रोथ को, मतलब जैसे ये पूछ सकते हैं कि बजट जो 2023 वाला बजट था वो कैसे इंक्लूसिव ग्रोथ को बिल्टअप करेगा, गेटिंग that. तो वो क्या कर रहे हैं, दो कंसेप्ट की आपस में बात कर रहे हैं। This particular understanding you have to know. जैसे क्या करा इस बार उन्होंने जी एस वन में ज्योग्राफी को लिंक किया एंशिएंट इंडिया से। That means कि इन्होंने क्या पूछा था कि how geography have saved the ancient India. That means तुम्हें ज्योग्राफी और एंशिएंट इंडिया की दोनों की अच्छी अंडरस्टैंडिंग चाहिए। मतलब ये एक नेक्स्ट लेवल का एक क्वेश्चन मेकिंग पैटर्न है, गेटिंग that. मतलब आप सोचो कि जनरली इस टाइप के क्वेश्चंस बनाना बहुत मुश्किल है। वो लोग फिर क्या पूछते हैं, जैसे इस बार इन्होंने भी पूछा है क्लाइमेट चेंज का फूड सिक्योरिटी पे क्या फ़र्क पड़ेगा, ठीक है। कल को ये क्लाइमेट चेंज का एग्रीकल्चर जी एस थ्री में पूछ सकते हैं, ठीक है। क्लाइमेट चेंज की वजह से जियो पॉलिटिक्स कैसे चेंज हो सकती है, ठीक है, that can be asked in G S two, ठीक है। क्लाइमेट चेंज की वजह से तुम्हारा वीमेन की कंडीशन कैसे अफेक्ट होगी, जी एस वन में पूछ सकते हैं। उसी क्लाइमेट चेंज को ये लोग जी एस थ्री में बता सकते हैं कि कैसे ट्रांजिशन हो रहा है, ठीक है। उसी क्लाइमेट चेंज को आप यहाँ पे बता सकते हो जी एस फोर में कि जो एथिकल ट्रांजिशन है, या फिर तुम ये बता सकते हो कि जो इक्विटी वाला एस्पेक्ट है उसको बता सकते हो, ठीक है। तो तुम्हें ये चीज़ अंडरस्टैंड करनी पड़ेगी, तभी जाके तुम्हें कोर कंसेप्ट समझ में आएगा। नहीं तो क्या होगा कि हम लोग ऊपर ऊपर से करके चले जाते हैं एंड अल्टीमेटली वो आपको एक 90 से 100 मार्क्स वाले में मतलब एक पहुंचा देगा। लास्ट टाइम मेरे 96 मार्क्स थे जी एस टू में, ठीक है। तो प्रॉब्लम ये थी ना कि कहीं ना तो आर्टिकल डाले से, ना कहीं पर्सपेक्टिव डाला था, ठीक है, ना कहीं मतलब आ, वो सुप्रीम कोर्ट के इतने जजमेंट्स यूज़ किए थे। तो आपको ये चीज़ें ध्यान में रखनी है कि जो भी टॉपिक पढ़ रहे हो उनको इंटरलिंकेजेस, ये आपको मैं इसी पेपर में समझा दूंगा कि कैसे कैसे हो रहा है, ठीक है। गेटिंग that. Marks का पैटर्न आपको पता है, मैं एक प्रैक्टिकल अप्रोच के बारे में बात करूंगा। और जिन लोगों को ये है ना कि जो इंटरमीडिएट लेवल पे, मतलब आपने बेसिक्स कवर कर लिया ना, then this video is for you. अगर आपका बेसिक्स अभी स्ट्रॉन्ग नहीं है तो आप बेसिक एक बार स्ट्रॉन्ग करो, इवन लक्ष्मीकांत वगैरह से वहाँ से कर सकते हो, then आप इस वीडियो को देखो, फिर आपको एक्चुअली जो पैटर्न है ना, जो करंट पैटर्न है वो समझ आएगा कि how they are asking question that you has to be cleared with, क्योंकि अल्टीमेटली वो ही आपके लिए काम आएगा। गॉट that, ठीक है। मार्किंग पैटर्न जनरली तीन सेक्शन में तुम डिवाइड कर सकते हो, फोर में कर सकते हो, बट मैं जनरली थ्री में कर रहा हूँ कि I R के चार क्वेश्चन आएंगे, ठीक है, दो दस के, दो पंद्रह के, ठीक है, तो अराउंड फिफ्टी मार्क्स का आपका I R हो गया। पॉलिटी के लगभग नौ दस क्वेश्चन आते हैं और पाँच क्वेश्चन आते हैं इनके आ, अपना गवर्नेंस के, ठीक है, गवर्नेंस एंड सोशल जस्टिस के। गॉट that, broadly ये आइडिया हो गया। और ये ऐसा पेपर है, तुम टॉपर्स की कॉपीज उठा के देखना टॉप हंड्रेड की लास्ट तीन चार साल की, कि एक जो अप्रोच है ना कि आप ऐसे के फोकस करो, ऑप्शनल अपना अच्छा करो एंड एथिक्स अच्छा करो, ये एक जनरली स्टडीज़ है। लेकिन what I want to convey is that कि इसके साथ एक और इंक्लूड करो, that is G S two. मतलब जो लास्ट ईयर के टॉपर है उनके 130, 135 मार्क्स आए हैं, 127। अगर आप एक ऑप्शन एक पेपर में अगर आप 127 तक मार्क्स ले आते हो ना, That means आप अपने आप ही मतलब एक अगर किसी मान लो कि जी एस थ्री में आपके अगर सत्तर भी आ गए ना, तब भी तुम फोर हंड्रेड के बाहर हो। गेटिंग that ये एक पेपर आपको लगभग 125 से 30 मार्क्स दे सकता है अगर आपने इन चीज़ों पे फोकस किया तो, ठीक है। अब ये एक मेरा एक्सपीरियंस है बेस्ड ऑन टू मेंस, और ऑल्सो भी मैंने जिनकी कॉपीज़ देखी है, जिनके अच्छे मार्क्स हैं, उनके बेसिस पे मैं एक समअप करके एक, एक सिंपल स्ट्रेटजी लेके आया हूँ। तो आपको उन चीज़ों पे फोकस करना है एंड you will know कि these things will fetch you more marks rather than कि जनरल कंटेंट जो आप प्रिपेयर करते हो, ठीक है, दो तीन पेज वाला। गॉट it, ठीक है। तो इसको ऐड कर लो जी एस टू को, बहुत मार्किंग मतलब अच्छी हो रही है अभी के पैटर्न में, ठीक है। जी एस थ्री में नहीं हो रही है तो उसको कम फोकस करो, जी एस टू में ज़्यादा हो रही है तो उसको और जी एस फोर को ज़्यादा फोकस करो। Got that. G S four का मैं नेक्स्ट वीडियो में लेके आऊँगा अच्छी एक, एक बैलेंस्ड अप्रोच की क्या होना चाहिए क्या नहीं, ठीक है। कोचिंग मटेरियल का रिलेवेंट I would say कि वो ऐसा है ना कि बीस से तीस परसेंट आपकी नीड को फुलफिल करेगा, उसके बाद में you have to do on your own. ये मैं एक्सप्लेन करूँगा क्वेश्चन के बेसिस पे कि कैसे आपको कोचिंग के मटेरियल में आपको एक बेसिक चीज़ मिलेगी। जैसे मान लो आप एस एस जी पढ़ रहे हो, ठीक है, तो वहाँ पे एक बेसिक मिल जाएगा, वो कैसे कैसे क्या क्या रोल प्ले कर रहे हैं। बाद में आपको लिंकेज करना पड़ेगा कि एस एच जी वीमेन को एम्पावर कैसे कर रहे हैं, वो पॉवर्टी कैसे हटा रहे हैं, ठीक है, वो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स कैसे इन, मतलब वो इम्प्रूव कर रहे हैं गाँव रूरल इंडिया में, ठीक है, रूरल डेवलपमेंट कैसे कर रहे हैं, ठीक है। फिर इनका जो जोग्राफिकल डिस्ट्रीब्यूशन क्या है, जी एस वन में ये लोग पूछ सकते हैं, ठीक है, आज नहीं तो कल इस टाइप के क्वेश्चन निकलेंगे, ठीक है। फिर तुम बता लो कि सोशल एम्पावरमेंट हुआ नहीं हुआ इससे, ठीक है, जी एस वन का टॉपिक पूछ सकते हैं कि एस एच जी की वजह से, ठीक है, गॉट that. तो ये सारा चीज़ें आपको इंटरलिंकेजेस बाद में करना पड़ेगा, बेसिक वहाँ से हो जाएगा, ठीक है, उसके बियॉन्ड नहीं होगा। करना कैसे है वो भी हम लोग डिस्कस करेंगे, ठीक है। ये पॉइंट सबसे इंपॉर्टेंट है कि एवरीथिंग is interlinked. Interlinked का मतलब वो लोग बेसिक स्ट्रक्चर को तुम्हारे, ठीक है, ये मान लो कि बेसिक स्ट्रक्चर वाले डॉक्ट्रिन है, तुम्हें पता हो, एक तो तुम इसको वाइडर उसमें यूज़ करो जहाँ पे भी तुम्हें मतलब ऑप्शन मिले इसका यूज़ करने का, ठीक है। दूसरा यही बेसिक स्ट्रक्चर मान लो UPSC क्या कर रही है, जैसे इंडिया ये है अपना मतलब जी एस टू का मैं सिलेबस बता रहा हूँ, एक एक सेकेंड, अमेंडमेंट हो गया, बेसिक स्ट्रक्चर हो गया, then मान लो आपकी पार्लियामेंट हो गया, ठीक है, फिर आपका जैसे जुडिशरी, ये जी एस टू का एक ब्रीफली सिलेबस है मान लो, ठीक है। तो ये लोग क्या करेंगे, इन्हीं टॉपिक्स को पी थ्री जो कंट्रीज है, पी फाइव स्पेसिफिकली फोकस करो, लेकिन पी फाइव में China and Russia they will not ask, ठीक है। तो मतलब not ask मतलब उनकी पॉसिबिलिटी कम है, क्योंकि China is our adverse adversary, तो वहाँ पे जाना थोड़ा सा मुश्किल होगा। एंड रशिया का ऑब्वियसली वो उसमें नहीं जाएंगे, मतलब मुझे नहीं लग रहा कि वहाँ पे पूछेंगे। पी थ्री कंट्रीज है, पिछले सात आठ साल से उन्हीं का पूछ रहे हैं, एक क्वेश्चन डेफिनेटली आ रहा है। करना कैसे है, जब आप इंडिया की पार्लियामेंट पढ़ रहे हो तो आप यूएस का भी पढ़ो, आप यूके का भी पढ़ो एंड then France का पढ़ो। गॉट that. India का बेसिक स्ट्रक्चर पढ़ रहे हो, साथ साथ में यूएस, फ्रांस और इनका पढ़ो, यूके का, ठीक है। अमेंडमेंट प्रोसीजर पढ़ रहे हो, इन तीनों कंट्रीज़ के साथ पढ़ो।
जुडिशरी पढ़ रहे हो तो इन तीनों के कंट्रीज़ के साथ पढ़ो, तभी आपके सारे क्वेश्चन निकलेंगे। गॉट that तो ये हो गया आपका इंटरलिंकेजेस कि कैसे टॉपिक्स को वो लोग आपस में इंटरलिंक करके पूछ रहे हैं। ठीक है what needs to be done ये आपको जैसे जैसे वीडियो आगे चलेगा आपको समझ आ जाएगा कि क्या क्या चीज़ों पे आपको फोकस करना है। गॉट that ठीक है, सबसे पहले आपको देखना है P Y Qs P Y Qs क्यों देखने हैं? क्योंकि जो चीज़ें मैं बता रहा हूँ ना, वो सारा एक समअप है पी वाई को। जब तुम अपने आप से पी वाई क्यूज़ देखोगे तो तुम्हें समझ आएगा कि वो लोग एक किसी पर्टिकुलर चीज़ से रेस्ट्रिक्ट नहीं है। जैसे लास्ट ईयर उन्होंने एक क्वेश्चन पूछा था 2021 में कि विमेन का जुडिशरी में रोल है तो उसकी वजह से I think ऐसा कुछ था कि इक्विटेबल कैसे होगी, और एक दो और क्वेश्चन था कि जेंडर इक्वलिटी कैसे आएगी समथिंग लाइक that तो उन्होंने क्या किया कि विमेन को यहाँ पे जुडिशरी में डाल दिया। कल को वो लोग पार्लियामेंट में पूछ सकते हैं कि तैंतीस परसेंट रिजर्वेशन से वुमेन एम्पावरमेंट होगा नहीं होगा, ठीक है, समथिंग लाइक that. वो लोग उसमें पूछे हैं टू फोर्टी थ्री डी जो अपने पंचायत में दिया है, उसका क्वेश्चन उन्होंने ऑलरेडी पूछ लिया, ठीक है। इसी वीमेन को ये पूछ सकते हैं कि जो प्रेशर ग्रुप्स है वो वीमेन को कैसे एम्पावर कर रहे हैं, जैसे इस बार पूछा है प्री मेंस में दो हज़ार तेईस वाले में, ठीक है। एन जी ओज पूछ सकते हैं कि कौन से एन जी ओज है जो वीमेन के फील्ड में काम कर रहे हैं, ठीक है। इसी वीमेन को I R में पूछ सकते हैं कि कोई यू एन वुमेन की रिपोर्ट आई हो, उसके रिगार्डिंग पूछ सकते हैं, ठीक है। सोशल जस्टिस में जैसे पॉश एक्ट पूछ सकते हैं कि इसकी क्या मतलब वो है, फीचर्स वगैरह क्या है, ठीक है। फिर डोमेस्टिक वायलेंस एक्ट वगैरह पूछ सकते हैं, इसके लॉज वगैरह ये सारे पूछ सकते हैं। तो मेरा पॉइंट ये है ना कि तुम्हें हर टॉपिक को पूरे पेपर के जितने भी टॉपिक्स हैं ना, जैसे वीमेन कर रहे हो ना, मान लो कि you are doing this topic, ठीक है, जी एस वन में जाओ, जी एस वन में कल्चर में जाओ, कल्चर में तुम्हारा वैदिक सोसाइटी में वीमेन की कंडीशन थी, गुप्ता में क्या थी, मौर्य में क्या थी, विजयनगर में क्या थी, उन्होंने ऑलरेडी प्री में पूछा है, इस बार मेंस में भी I think नहीं पूछा इस बार, लेकिन इस बार उन्होंने जी एस टू के उस टॉपिक से किया है, ठीक है। कल्चर हो गया तुम्हारा, मॉडर्न इंडिया में they have already ask कि वुमेन की कंडीशन कैसे इंप्रूव हुई है, ठीक है, क्या क्या उन्होंने रोल प्ले किया है। ज्योग्राफी में उन्होंने 2019 में क्वेश्चन पूछा था कि टाइम एंड स्पेस में वुमेन को क्या इशू है, तो स्पेस वाले एस्पेक्ट में you have to give details about the geographical aspect, ठीक है। जी एस टू हो गया, जी एस टू में तुम्हारा कॉन्स्टिट्यूशनल पर्सपेक्टिव इस बार क्वेश्चन आ गया, ठीक है। फिर सोशल जस्टिस, सोशल जस्टिस का पिछली बार आया था, मूवमेंट्स ने कैसे, मूवमेंट्स वगैरह है जो वुमेन मूवमेंट्स वो कैसे, I think ऐसा कुछ पूछा था कि पेट्रियार्कल है एंड समथिंग लाइक that, मतलब उस पर क्वेश्चन था, ठीक है। फिर तुम जी एस थ्री में आओ, gender budgeting they have already ask, ठीक है। फिर तुम्हारा उसमें आ सकता है क्लाइमेट चेंज की वजह से वुमेन को क्या फ़र्क पड़ेगा, ठीक है। Feminisation of agriculture they have already asked, ठीक है। फिर ये पूछ सकते हैं कि वीमेन साइंस एंड टेक में उनका क्या रोल है, ठीक है, ये सारा कुछ एस्पेक्ट। फिर आओ वीमेन को लेके जी एस फोर में, ठीक है, जी एस फोर में वो एथिकल एंगल पूछ सकते हैं, सोशल एथिक्स वाला, कि सोशल एथिक्स मतलब जो एटीट्यूड वगैरह है, स्टीरियोटाइप है, वो कैसे हैं, क्या क्या अप्रोच ले सकते हैं, something like that, getting that. तो this is how you need to prepare a topic. वो दो पेज वाला काम नहीं चलेगा, अगर करोगे तो फिर अल्टीमेटली वही होगा कि तुम्हारे पास कंटेंट की कमी होगी और तुमसे अच्छा अच्छे से इंटरलिंकेजेस नहीं होगा टॉपिक का। गॉट that, ये चीज़ आई समझ में, ठीक है। पी वाई क्यू देख के तुम्हें ये समझना है कि कैसे कैसे इंटरलिंकेजेस होंगे, ताकि तुम्हारे माइंड में बिल्कुल एग्जैक्ट क्लियर बैठ जाएगा कि एस एच जी को मेरे को हर एंगल से क्लियर करना है। प्रेशर ग्रुप्स को मेरे को ये भी देखना है कि प्रेशर ग्रुप जब भी तैयार कर रहे हो ना, तो इनका ये देखो इन्वायरमेंट में कौन से, ठीक है, कल आ, देखना आज नहीं तो कल नहीं तो दो तीन साल में ये लोग पूछेंगे, ठीक है, बिजनेस वाले कौन से, ठीक है, इन्होंने पूछ रखा है बिजनेस का I think दो हज़ार इक्कीस में, ठीक है। फिर लाओ तुम फार्मर्स में कौन से, ठीक है, फार्मर्स में इन्होंने दो हज़ार उन्नीस में क्वेश्चन पूछ चुका है, ठीक है। कल को क्या पता वो इन्वायरमेंट या उसमें पूछ सकते हैं कि सोशल जस्टिस के लिए वो लोग क्या काम कर रहे हैं, ठीक है, गवर्नेंस के लिए क्या काम कर रहे हैं पीजी, ठीक है, टॉपिक्स और पूरा सब्जेक्ट, ठीक है। फिर पीजी का तुम ये बताओ कि वीमेन में पीजी कौन से हैं, ठीक है, जो ये इस बार पूछ लिया है, getting that, this is how you need to do this. और इनका एनालिसिस भी करना है कि यहाँ के प्रेशर ग्रुप्स कैसे रोल प्ले कर रहे हैं, गॉट that. तभी आपका एक सब्जेक्ट, तभी आपका एक टॉपिक क्लियर होगा, रादर देन कि दो जो हम लोग एक ट्रेडिशनल वो अप्रोच कर रहे हैं ना कि प्रेशर ग्रुप्स लिख लिया, स्ट्रक्चर लिख लिए, एग्जाम्पल लिख लिया, पॉजिटिव्स लिख लिए, नेगेटिव्स लिख लिया, ख़त्म। इससे नहीं होगा। अगर तुम दो हज़ार चौबीस का मेंस दे रहे हो ना तो इनसे चीज़ें नहीं होगी। फिर वही है कि नाइन्टी उसी जोन में नाइन्टी से हंड्रेड वाली में, तो मैं अगर वन फिफ्टीन के बाहर जाना है तो मुझे लग रहा है कि ये चीज़ों पे you have to focus, ठीक है। इतना क्लियर हो गया। अब ये वाला मैंने टॉपिक ऑलरेडी बता दिया कि विमेन को कैसे उन्होंने लिंक किया प्रेशर ग्रुप के साथ, ठीक है। अब सिलेबस को कवर अप कैसे करना है, कुछ पॉइंट्स बुलेट पॉइंट्स होते हैं, जैसे बेसिक स्ट्रक्चर है, ठीक है, बेसिक स्ट्रक्चर हो गया तुम्हारा, अमेंडमेंट है, ठीक है, ये एक बुलेट पॉइंट्स है। बुलेट पॉइंट्स मतलब इनको अगर आप दो तीन घंटे में करोगे तो तुम्हारा मोटा मोटा लगभग कवर अप हो जाएगा कि इसके बियॉन्ड नहीं पढ़ना पड़ेगा, ठीक है। इसके बाद जैसे एस ओ पी है, सेपरेशन ऑफ पावर है, ये टॉपिक्स हैं जो मतलब अभी अभी हो जाएंगे। अगर तुम तीन चार घंटे एक टॉपिक को दोगे तो ब्रॉडली हो जाएगा। लेकिन जैसे क्वेश्चन है पार्लियामेंट, ठीक है, पूरा जुडिशरी, ठीक है, तो इनको टाइम लगेगा। जैसे जुडिशरी में कुछ नई चीज़ आ जाए, ठीक है, पार्लियामेंट में कुछ नया चीज़ आ जाए, साइमल्टेनियस इलेक्शन का कुछ नया चीज़ चल रही हो, ठीक है, तो कुछ होंगे जो ब्रॉड पॉइंट्स वाले टॉपिक्स होंगे, मतलब पूरा सब्जेक्ट ही ले लिया है। जैसे उन्होंने गवर्नेंस वाला एक टॉपिक है, ठीक है, तो उसमें वो लोग पूरा एक ब्रॉड टॉपिक्स पूछ रहे हैं, ठीक है, तो वहाँ पे हो सकता है कि तुम्हें कोई ब्रॉड क्वेश्चन आ जाए। जैसे एक वो टॉपिक है कि नेबरहुड में इंडिया एंड नेबरहुड, ठीक है, तो ये पूरा ब्रॉड टॉपिक है, इसको टाइम लगेगा, तो इसको होल्ड पे रखो एंड इसको धीरे धीरे करो। जो बुलेट पॉइंट्स है ना उनको सबसे पहले कर लो। करना कैसे है, ठीक है, इनकी हम लोग अभी डिस्कस कर रहे हैं, ठीक है। ये हो गया बुलेट पॉइंट्स वाला, ब्रॉड पॉइंट्स हो गए। जैसे स्कीम्स वाला, कॉन्स्टिट्यूशनल स्कीम्स पी थ्री पे फोकस करना है स्पेसिफिकली, इसको नोट it down कर लो। तुम्हारा फ्रांस, यूके, ठीक है, और यूएसए, इन तीनों पे फोकस करना है, क्योंकि ये है पी फाइव के member plus China and Russia का चांसेस कम है, ठीक है। बाकी कंट्रीज़ का मुझे पर्सनली नहीं लग रहा, बाकी हो सकता है कि वो लोग पूछ लें, अगर कोई ज़्यादा ही कंट्री न्यूज़ में हो तब पूछ सकते हैं, बाकी नहीं पूछेंगे, ठीक है। अब जो मेजर क्वेश्चन आता है वो कंटेंट का आता है, ठीक है। You have to focus on this particular aspect. जब भी आप एक टॉपिक को प्रिपेयर कर रहे हो ना, तब इस, इस पर्टिकुलर पॉइंट्स पे फोकस करना, इस स्लाइड पे फोकस करना है कि कैसे चीज़ें होगी, ठीक है। अब जैसे सबसे पहले आपको लक्ष्मीकांत का बेसिक्स कर लेना है। बेसिक्स का क्या फ़ायदा होगा, जैसे इस बार क्वेश्चन आया था कि जो स्पीकर है तुम्हारा लेजिस्लेटिव असेंबली में, ठीक है, या लास्ट ईयर एक क्वेश्चन आया था कि जो नेशनल कमीशन फॉर बैकवर्ड वो कास्ट वाला था, ठीक है, थ्री थर्टी एट बी में है I think, ठीक है। तो ये क्वेश्चन आया था कि इनका रोल क्या है। और कल को मान लो ये क्वेश्चन आ जाए कि जो इंडिया का फेडरलिज्म है वो सेंट्रल है, थोड़ा सा सेंट्रल की साइड टिल्टेड है, तो जो इस टाइप के क्वेश्चन आएँगे ना वो तुम्हारे यहीं से पूरे होंगे। मतलब ये जो है ना स्पीकर का रोल पूरा तुम्हें लक्ष्मीकांत में स्टैटिक वाला जो कॉन्स्टिट्यूशनल एस्पेक्ट है वो मिल जाएगा। जैसे स्पीकर का रोल आया, अगर तुम 93 आर्टिकल डाल रहे हो तो एक अलग वेटेज देगा एग्जामिनर को कि इसको कॉन्स्टिट्यूशनल जो अंडरस्टैंडिंग है वो पता हो। 178 डाल रहे हो स्पीकर स्टेट लेजिस्लेचर का, तो उसको एक अच्छी अंडरस्टैंडिंग जाएगी कि you are well versed with the constitution, right, got that. तो आपको बेसिक लक्ष्मीकांत करना है ताकि वो किसी न किसी तीन चार क्वेश्चन में लगभग काम आ जाता है लक्ष्मीकांत वाला नॉलेज, ज़्यादा में काम नहीं आएगा, ठीक है। लक्ष्मीकांत जब पढ़ रहे हो ना उसके टॉपिक वाइज पी थ्री के साथ आपको साथ में लेके चलना पड़ेगा। जैसे वही अमेंडमेंट पढ़ रहे हो तो पी थ्री के अमेंडमेंट्स प्रोसीजर देख लो, पार्लियामेंट पढ़ रहे हो तो पार्लियामेंट का पी थ्री के साथ देख लो। इस बार क्वेश्चन आया parliament sovereignty India and UK का, ठीक है, गेटिंग that. फिर तुम अगर जैसे मान लो जुडिशरी देख रहे हो तो you, UK, USA, France की जुडिशरी देख लो, ठीक है। जैसे प्रेसिडेंट सिस्टम देख रहे हो तो यूके, यूएसए और फ्रांस का देख लो, ठीक है। तो ये फ्रांस और इंडिया का प्रेसिडेंट सिस्टम आया था, ठीक है। फंडामेंटल राइट्स पढ़ रहे हो, इक्वलिटी, फ्रीडम वगैरह इनका सारा कुछ पढ़ रहे हो, इन तीनों कंट्रीज़ के साथ देख लो। लास्ट ईयर 2021 में, लास्ट टू लास्ट ईयर उन्होंने 15 मार्कर का पूछा था कि यूएसए और इंडिया में जो इक्वलिटी वाला कंसेप्ट है वो चेंज मतलब अलग कैसे है, गॉट that, ये चीज़ हो गई, ठीक है। तो ये है रिलेवेंस लक्ष्मीकांत की, गॉट that. उसके बाद में आपको हर टॉपिक के कॉन्स्टिट्यूशनल आर्टिकल्स बिल्कुल मतलब मगअप करने पड़ेंगे हर चीज़ पे। जैसे इस बार कॉन्स्टिट्यू वो आया था वुमेन का, ठीक है, इन्होंने I think 2014 या 13 में पूछा चाइल्ड का कि चाइल्ड का क्या क्या कॉन्स्टिट्यूशन में ऐसा कुछ पूछा था, एक क्वेश्चन पूछा था, अभी मेरे को एग्जैक्ट याद नहीं है, लेकिन उन्होंने I think पूछा था इसके रिलेटेड। तो ये चीज़ें मैं चाइल्ड का या ट्राइबल का पूछा था, कुछ ऐसा था कि ट्राइबल जो पीपल हैं उनके लिए कॉन्स्टिट्यूशन में क्या क्या चीज़ें हैं। तो एक आइडिया तुम्हें जाना चाहिए कि आज ट्राइबल का पूछा है तो कल को वो लोग विमन, ट्रांसजेंडर जो नॉर्मल ये है चाइल्ड है उनका पूछ सकते हैं, ठीक है, ओल्ड एज का पूछ सकते हैं, किसी भी सेगमेंट का पूछ सकते हैं, ठीक है। तो वीमेन का तुम्हें क्या करना पड़ेगा, मान लो कि ये क्वेश्चन तुम्हें करना होता, इस बार आया था 2023 में, गॉट that, जब आएगा तो मैं डिस्कस करूँगा इसको कि तुम आर्टिकल प्रीएम्बल से स्टार्ट करो, ठीक है, फिर आओ फंडामेंटल राइट्स में, ठीक है, 15 3 और इन सबको डालना पड़ेगा आपको, ठीक है। फिर तुम आओ 25 वगैरह इन आर्टिकल्स को डाल दो कि फ्रीडम वगैरह वो है, इक्वलिटी वगैरह, एक सबरीमाला वाला एग्जाम्पल दे दो। फिर तुम आओ उनचालीस I think B या सी में है जहाँ पे वो है equal pay for equal work वाला, ठीक है। फिर 42 में आओ मैटरनिटी बेनिफिट एक्ट वाला, ठीक है, मैटरनिटी बेनिफिट हो गया, ठीक है। फिर तुम आओ इसमें इक्यावन I think ए का क्लॉज ई में है, आ, जो जेंडर जस्टिस वाली बात है जिसमें कि डेरोगेटरी जो प्रैक्टिसेस होती है उनको आप रिनाउंस करोगे, ठीक है, आपकी फंडामेंटल ड्यूटीज है। फिर तुम आओ टू फोर्टी थ्री डी में, ठीक है, ये है अपना पंचायत का। तुम अगर ये आर्टिकल्स तुम्हें याद होंगे ना तभी तुम्हारा आंसर वेटेज कैरी करेगा, नहीं तो वही है नॉर्मल जनता के लिए कि हाँ कॉन्स्टिट्यूशन में ये बात करी गई है, इक्वलिटी की बात करी है, प्रियम वो अपना लिबर्टी की बात करिए, ये बात करिए, मतलब ऐसे वैसे बना के तुम लिख लोगे कि रिजर्वेशन दिया है। अनलेस एंड अनटिल आर्टिकल से बैकडअप नहीं हुआ ना तो वो इतना स्पेसिफिक आंसर नहीं बनेगा। गॉट that? इसकी इंपॉर्टेंस समझ आ गई। सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट्स बहुत इंपॉर्टेंट है। अब इंपॉर्टेंट कैसे, इस बार तो वो लोग स्पेसिफिकली पूछने लग गए, जैसे लास्ट ईयर उन्होंने इन्वायरमेंट का पूछा है, ठीक है, कल को वो लोग इलेक्शन में पूछ सकते हैं कि सुप्रीम कोर्ट ने इलेक्शन को फ्री एंड फेयर बनाने के लिए क्या क्या किया है, पी यू सी एल वगैरह वो सारा कुछ, नोटा वगैरह वो वाला एंगल डालना पड़ेगा आपको, ठीक है, लिली थॉमस वगैरह केस, ठीक है। फिर इस बार जैसे ये बुला सकते हो कि भाई सोशल जस्टिस के लिए इसने क्या किया है, ठीक है, वही टॉपिक्स वीमेन के लिए क्या किया है, वही मैं बोल रहा हूँ ना, जुडिशरी को आपको हर टॉपिक से लिंकअप करना पड़ेगा, ठीक है, वीमेन को कैसे किया, फिर तुम ब्रॉड में बता सकते हो गवर्नेंस के लिए जुडिशरी ने क्या किया, कुछ भी पूछ सकते हैं वो लोग, literally they are every they are linking everything, मतलब इंट्रा सब्जेक्ट, इंटर सब्जेक्ट और इवन इंटर जो पूरा जीएस है उनको भी वो लोग कर रहे हैं, लिंकेजेस कर रहे हैं। जैसे जी एस फोर में जैसे टॉपिक, जी एस थ्री में टॉपिक है टेक्नोलॉजी वाला, ठीक है, इस बार उन्होंने जी एस वन में पूछा था कि सल्तनत पीरियड में टेक्नोलॉजिकल चेंजेस क्या लिए। अगर आप टेक्नोलॉजी वाला एस्पेक्ट हर टॉपिक में पढ़ोगे ना कि कल्चर में क्या क्या, जो कल्चरल पीरियड था, जो मिडीवल एंशिएंट वाला उसमें था, मौर्य में क्या क्या टेक्नोलॉजिकल चेंजेस थे, तुम्हारा क्या क्या साइंस एंड मैथ्स का क्या उनका डेवलपमेंट हुआ था वहाँ पे, ठीक है, मॉडर्न इंडिया में क्या क्या थे, फिर तुम आओ ज्योग्राफी में कि टेक्नोलॉजी कैसे रोल प्ले करती है ज्योग्राफी में, मॉडर्न इंडिया में इतना कुछ टेक्नोलॉजी का है नहीं ब्रॉडली, ठीक है, G S one G S two में भी इतना नहीं है, जी एस थ्री में आओ तो तुम्हारा इकॉनमी में पूछ सकते हैं कि डिजिटल इकॉनमी इस बार पूछा है, ठीक है, फिर तुम एग्रीकल्चर में आओ कि डिजिटल इकॉनमी कैसे रोल प्ले कर रही है, ठीक है, getting that, my point is that कि जब एक टॉपिक पढ़ रहे हो ना तो उसको पूरे जीएस के साथ लिंक करके पढ़ना है, गॉट that, ठीक है। अब आता है चौथा पॉइंट, सबसे इंपॉर्टेंट एग्जांपल्स। जैसे मैं एसएसजी का बोल रहा हूँ, ठीक है, एसएसजी का एक एग्जांपल देता हूँ आपको, ठीक है। आपने मतलब जैसे ये आया क्वेश्चन आया और आपने एक थोड़ा मैप मेरे से अच्छा नहीं बन रहा है, बट क्या करना आपको, जैसे ये मैप आप बना रहे हो, ठीक है, मान लो एसएसजी वाले में आप एक क्वेश्चन बना रहे हो, मैप बना रहे हो, उसमें आप लिख रहे हो यहाँ पे लूम्स है, लूम्स है तुम्हारा उसमें लद्दाख में, ठीक है, यहाँ पे आजीविका करके हैं, ठीक है, यहाँ पे राजस्थान में लज्जत पापड़ है, एक रूमा देवी का वो है अपना, इधर राजस्थान में ही है, ठीक है, उसका जन चेतना एंड ऐसा कुछ केंद्र करके है, ठीक है, यहाँ पे तुम्हारा कुदुमश्री हो गया, ठीक है, और फिर तुम्हारा यहाँ पे हो गया माविम, महाराष्ट्र वाला कुछ है, ठीक है, फिर यहाँ पे हो गया तनवा, ठीक है, तमिलनाडु एसोसिएशन विमेन एसोसिएशन करके कुछ है। अगर ये इतने सारे एग्जाम्पल है ना, इन एग्जाम्पल्स के बेसिस पे तुम पॉइंट क्रिएट कर सकते हो। पॉइंट्स कैसे, जैसे ये एसएसजी वाला टॉपिक मैं लास्ट में बताऊंगा आपको कि कैसे कैसे आपको डेटा के साथ मतलब पॉइंट जनरेट करने में हेल्प होगी, गॉट that. तो ये है एग्जाम्पल्स की इंपॉर्टेंस, ठीक है। वही S S G judgement on broad topics only, जो जी एस टू के टॉपिक्स हैं उन पे तो एटलीस्ट आप तैयार करके जाओ, जहाँ पे वो लोग पूछने की प्रोबेबिलिटी रखेंगे। मतलब कोई भी क्वेश्चन आता है, जैसे इस बार आर्टिकल इक्कीस आया था, ठीक है, उसमें अगर तुम नौ दस जजमेंट डाल दोगे ना सुप्रीम कोर्ट के, तो वो लगभग बंदा आपको आठ से नौ नंबर लगभग दे देगा ब्रॉडली, ठीक है।
अगर तुमने इतने जजमेंट डाल दिए तो विथ एक दो पर्सपेक्टिव कि किसी जज ने बोला हो आर्टिकल 21 के बारे में, तो तुम्हें और अच्छा वो पॉइंट दे देगा। वो मैं क्वेश्चन में समझा दूंगा कि क्या कैसे कैसे हो सकता है, ठीक है। डेटा की सबसे इंपॉर्टेंट है। डेटा क्यों है? क्योंकि जी एस थ्री में जो एक्स फैक्टर है ना वो डेटा है, जी एस टू में भी डेटा है। मान लो कि तुम्हें, जैसे मैं एक एग्जांपल दूंगा, मैंने यहाँ पे एक डेटा डाला था, हाँ ये वाला है, ठीक है, ये एस एच जी का ही है, गॉट that. यहाँ पे मान लो कि आपको क्वेश्चन पूछ लिया कि एस एच जी कैसे वीमेन एम्पावरमेंट कर रही है या पॉवर्टी एलिवेशन कर रही है। मान लो ये क्वेश्चन पूछा था 2020 में कि S H G is the vaccine for the poverty alleviation and, uh, ये वुमेन एम्पावरमेंट, गॉट that, ये पॉइंट था। अब आप बताओ, देखो ये कुदुमश्री का है कि उसने क्या किया कि 4 मिलियन वीमेन को आउट ऑफ पॉवर्टी किया है, मतलब lifted out of poverty, getting that. तो ये तुम डाल सकते हो कि 4 मिलियन वीमेन को इन्होंने आउट ऑफ पॉवर्टी किया है, मतलब पॉवर्टी एलिवेशन के लिए ये पर्टिकुलर जो कुदुमश्री प्रोग्राम है वो बहुत इफेक्टिव था। तुमने एक डेटा डाल दिया, एक एग्जाम्पल डाल दिया और एक डेटा डाल दिया 4 मिलियन पीपल, ठीक है। फिर जैसे आजीविका वाला बिहार में, उसने क्या किया है, 1 मिलियन जॉब क्रिएट करी है, ठीक है। तो यहाँ पे एक तुम्हारा पॉइंट भी क्रिएट हो गया कि जॉब क्रिएशन हो रहा है, उससे कितनी क्रिएशन हो रहा है, 1 मिलियन जॉब क्रिएट की है किसने, जीविका ने, आजीविका ने, ठीक है। आजीविका है, जीविका है, कुछ नाम है जो भी है, ठीक है, गॉट that. तो आपके दो पॉइंट्स भी जनरेट हो गए, उसके साथ साथ एग्जाम्पल और डेटा भी आ रहा है, ये स्पेसिफिक साउंड करेगा एग्जामिनर को, गॉट that. फिर तुम ये माविम वाला लिख रहे हो, ठीक है। माविम ने क्या किया कि 10 मिलियन वीमेन को फाइनेंशियल लिटरेसी प्रोवाइड करी है, ठीक है। तो ये तुम्हारा इंक्लूसिव ग्रोथ को बिल्डअप करने के लिए करेगा, ठीक है। ये फिर फाइनेंशियल इंक्लूजन के लिए हेल्प करेगा, ठीक है, वीमेन एम्पावरमेंट को करेगा, ठीक है, जो, अ, इकोनॉमिकल एम्पावरमेंट है उसको बूस्टअप करेगा, <coughs> गेटिंग that. तो ये एग्जाम्पल, ये डेटा और ये बहुत इंपॉर्टेंट है। जैसे लूम्स है, लद्दाख में है, इसने क्या किया है, जो ट्रेडिशनल हैंडीक्राफ्ट इंडस्ट्री थी उसको रिवाइव किया है, ठीक है। तो क्या हुआ, रूरल डेवलपमेंट होगा, वहाँ पे जॉब क्रिएट होगी, ठीक है। तुम्हारा जो टूरिज्म से पैसा वैसा आएगा तो उनकी जो इकॉनमी है वो अल्टीमेटली बूस्ट हो, बूस्टअप होगी, गेटिंग that. फिर तुम देखो इतने सारे एस एच जीज हैं, उसमें ये 88% वीमेन है, ठीक है। इतना उनको फंड दिया गया है जो सेविंग है, ठीक है। फिर 600 बिलियन कुछ है जो लोन्स बैंक के थ्रू उनको दिए गए हैं, ठीक है। एनपीए भी उनका बैंक से कम है, तो मतलब वो लोग अच्छे से काम कर रहे हैं। अब मेरा पॉइंट क्या है कि इतने सारे डेटा और इतने एग्जाम्पल अगर एसएसजी वाले क्वेश्चन में तुमने पुटअप कर दिए ना, तो तुम्हारा क्वेश्चन बहुत अच्छा बन जाएगा, मतलब that question will be the best among the best, मतलब बहुत अच्छे से बन जाएगा आपका, गॉट it, ठीक है। फिर आता है एक पर्सपेक्टिव्स। पर्सपेक्टिव्स का क्या मतलब है, जैसे कुछ चीज़ों पे कुछ ऑथर्स ने कुछ चीज़ें बोली हुई होती है। जैसे फॉर एग्जांपल इस बार आर्टिकल 21 आया था, तो उसमें एक, अ, पी एन भगवती का एक कोट, अ, कुछ एक था, मतलब उनकी एक सेइंग ही थी, उनका एक व्यू था कि article 21 embodies the supreme, uh, constitutional importance in the constitution, ऐसा कुछ करके था। अभी मेरे को एग्जैक्ट याद नहीं है, but my point is that कि तुम्हें ये पर्सपेक्टिव डालने हैं, ठीक है। जैसे एक उनका है मणिशंकर अय्यर कमेटी है, ये जी एस टू में अपने पंचायत वाले उसमें सेगमेंट में, ठीक है। उन्होंने क्या बोला कि जो seventy third and seventy fourth amendment है उसने सर्टेनिटी एंड कॉन्स्टिट्यूएंसी, अरे सर्टेनिटी एंड कंटिन्यूटी प्रोवाइड कर दी है, लेकिन स्ट्रेंथ प्रोवाइड नहीं करी है, ठीक है, ठीक है। फिर एक सेकंड ए आर सी का जैसे वो पर्सपेक्टिव दे रहे हैं कि जो ई गवर्नेंस वाला है ना अपना जो एक्सपेरिमेंट है, that is more oriented towards quality, अरे सॉरी क्वांटिटी not quality, ठीक है। कंप्यूटराइजेशन के उसमें ज़्यादा है रादर देन कि वो ई गवर्नेंस या पीपल लेड सर्विस कर रहे हैं। गेटिंग that, ये पर्सपेक्टिव्स हैं। अगर ये तुम डाल सकते हो ना, जैसे मणिशंकर अय्यर कमेटी का ये पंचायत पे ये कि it is a half baked cake, half baked cake, ठीक है। तो ये तुम्हें पर्सपेक्टिव, जैसे ये क्वेश्चन आए थे तो ये मैंने पर्सपेक्टिव इस बार डाले थे, आ, उसमें पंचायत सेवेंटी फोर्थ अमेंडमेंट आया था, ठीक है। तो तुम्हें क्या करना है, पर्सपेक्टिव भी साथ में डालना है, डेटा भी डालना है, एग्जाम्पल्स भी डालने हैं, और उसी में जैसे मान लो कि यही क्वेश्चन आया था, स्पीकर वाला क्वेश्चन आया था इस बार, ठीक है, स्टेट लेजिस्लेचर के स्पीकर, तो उसमें आर्टिकल 178 से स्टार्ट करो, ठीक है, तो तुम्हें वो एक्स्ट्रा एडेड एडवांटेज देगा, ठीक है। बाकी पर्सपेक्टिव का जैसे इस बार नेटो का क्वेश्चन आया था, ठीक है, तो मेरे को लास्ट से लास्ट ईयर जब इंटरव्यू था तो उस टाइम वो पूछा था कि नेटो के साथ इंडिया को ज्वाइन करना चाहिए नहीं करना चाहिए, तो उस टाइम एक आर्टिकल था जिसमें सी राजा मोहन का एक पर्सपेक्टिव था कि we need to have a pragmatic engagement with the जो अपना ये है नेटो है, because of uh, changing ch- uh, changing the uh, security architecture in the not only in the Indo-Pacific but also in the Southeast Asia and South Asia. तो उन्होंने ब्रॉडली क्या बोला कि हमें एंगेजमेंट करना है, because he was a कट्टर मतलब रियलिस्ट आदमी है, सीधी बात करते हैं, पॉइंट टू पॉइंट बात करते हैं। तो वो मैंने पर्सपेक्टिव नेटो में डाला था कि अगर नेटो इमर्ज हो रहा है ना, नेटो अगर स्ट्रांग हो रहा है तो एज पर सी राजा मोहन राय, ठीक है, सी राजा मोहन ऐसा कुछ नाम है उनका, हाँ सी राजा मोहन ही है, सी आर एम, तो उन्होंने ये बोला है कि we need to have a pragmatic engagement with the NATO, ठीक है। अपना वो कलेक्टिव सिक्योरिटी वाला जो आइडियोलॉजिकल डोगमा है कि स्ट्रेटजिक ऑटोनॉमी एंड ऑल, उसको थोड़ा सा हटा के तुम कलेक्टिव एंगेजमेंट कर सकते हो, सॉरी एक प्रैग्मेटिक एंगेजमेंट कर सकते हो। ये तुम्हें एक, एक एक्सटेंट तक एडेड एडवांटेज देगा, ठीक है। गॉट that? I hope कि आपको पर्सपेक्टिव का मीनिंग समझ में आ गया। नहीं समझ में आया तो आप एक बारी I think उनकी कॉपी है, इस बार ए I R ten है, ठीक है, उनकी कॉपी देखना। उन्होंने इंडस्ट्रियल रिवोल्यूशन में पर्सपेक्टिव डाले हैं, उन्होंने कास्ट में पर्सपेक्टिव डाले हैं, उन्होंने हर पॉइंट में पर्सपेक्टिव डाले हैं। He got I think 450 plus उनके जीएस में क्वेश्चन वो होंगे मार्क्स, 450 नहीं 60 प्लस होंगे लगभग। जी एस वन में भी 115 कुछ है, जी एस टू में भी 125 कुछ है। तो उन्होंने हर क्वेश्चन में पर्सपेक्टिव्स डाले हैं। एंड ऑथर्स के डालो, एक्सपर्ट्स के डालो। आपका अगर जीएस में जैसे पी एस आई आर है ना, तो उसके सारे स्कॉलर वगैरह यहाँ पे डालो, because the main thing is that कि एग्जामिनर ये जो एक मार्केट में वो बनाया हुआ है ना कि अगर जी एस टू का पेपर है तो उसमें जी एस टू के हिसाब से डालो, यार वो एक बहुत पुरानी चीज़ हो गई है। अगर तुम लेटेस्ट ट्रेंड देखोगे ना, आप एक बारी अगर फ्री टाइम मिले तो A R A I R ten की कॉपीज़ देखना, you will understand कि उन्होंने सारे पर्सपेक्टिव डाले हैं। अगर कास्ट का आता है ना तो किसी एक ऑथर की जो सोशियोलॉजी के मतलब फेमस ऑथर है उनकी डेफिनेशन स्टार्ट करो, ठीक है। फिर पर्सपेक्टिव लास्ट में डालो कि क्या क्या हो सकता है, मतलब वे फॉरवर्ड में उनका पर्सपेक्टिव डालो, तो तुम्हें एक आध एक्स्ट्रा नंबर देगा। क्यों देगा? जैसे एक मैं सिंपल बात बता रहा हूँ, हमने एक ब्रॉड कैलकुलेशन किया था कि अगर UPSC लगभग 300 लोग बिठाए ना आज से, ठीक है, मान लो कि अभी से, ठीक है, मतलब अक्टूबर और तुम्हारा नवंबर में 300 लोग बिठाए और वो लोग दिन की सात आठ कॉपी चेक करेंगे ना, सात आठ भी नहीं, इससे भी ज़्यादा होगा, क्योंकि उनका लगभग सैटरडे और संडे ऑफ होता है, ठीक है। तो तुम मान के चलो कि दिन की उन्हें दस कॉपी निपटानी पड़ती है तीन सौ लोगों को। दस कॉपी निपटाने के लिए बंदे को लगभग पाँच से छः घंटे दिन में देने पड़ेंगे। मतलब अगर सुबह दस बजे एक बंदा आ रहा है इनके ऑफिस में, तो लगभग पाँच छः बजे जाएगा, तो around he need to check ten copies. Ten copies के लिए उनके पास टाइम होगा thirty to thirty five minutes, ठीक है, मतलब पर कॉपी का लगभग वन थर्टी ये मिनट होता है पर कॉपी का, पर क्वेश्चन का। तो आप सोच लो कि तुम्हारी कॉपी कितनी फास्ट चेक होती है, ठीक है। और उसको नहीं पता कि तुमने, तुम्हारा मतलब मुझे पर्सनली लग रहा है कि वो बस ब्रॉडली चीज़ें देखेगा, हाँ तुमने एक्सपर्ट व्यू डाला, और हर जगह यार एक्सपर्ट व्यू क्यों न्यूज़पेपर वाले इतना, तुम जनरली देखना ऑप्शनल के आंसर्स में देखना, वो लोग हर चीज़ को कोटेशन से साइड करते हैं। क्यों करते हैं? क्योंकि एक वो एक एक एक्सपर्ट ट्रेडिशन है, ठीक है। तो कहीं ना कहीं यूज़ करो इसको, पर्सपेक्टिव यूज़ करो, ठीक है। इंटर टॉपिक और इंटर सब्जेक्ट आपको समझ आ गया। मैपिंग है, जैसे आप इनोवेटिवली डाल सकते हो, जैसे वो था एसएसजी वाले क्वेश्चन में, ठीक है। छोटा सा मैप बना दो साइड में, ज़्यादा टाइम नहीं, मतलब छोटा सा बना के उसमें लिख लो कि कहाँ कहाँ, ये थोड़ा मैप गलत बन रहा है, ठीक है, तो वहाँ पे तुम बना सकते हो। जैसे इंडो पैसिफिक का क्वेश्चन आए तो वहाँ पे बना सकते हो, नेटो का बना सकते थे इस बार, ठीक है, सी वाले का बना सकते थे, इंटरनल सिक्योरिटी में बना सकते हो, बाकी जहाँ पे प्रोबेबिलिटी हो वहीं पे बनाओ, ठीक है। इतना हो गया। उसके बाद में आता है I R. I R पे क्यों फोकस करना है, फिफ्टी मार्क्स का आता है और वहाँ पे तुम लगभग तीस से पैंतीस नंबर निकाल सकते हो, तीस तो आराम से निकाल सकते हो। मतलब यहाँ से अगर तीस पैंतीस नंबर निकाल रहे हो ना, तो तुम्हारा मोटा मोटा एक मतलब एक वो है ना कि पचास में से तीस पैंतीस मार्क्स निकल जाएंगे, तो वहाँ पे तुम्हारा सौ एक सौ दस आना बहुत ईजी हो जाएगा। उसके लिए I would personally recommend, तुम्हारी अपनी वो चॉइस है कि तुम the diplomat पढ़ सकते हो या फिर ओ आर एफ पढ़ सकते हो। इनके आर्टिकल स्पेसिफिकली नेबरहुड और जो प्री और मेंस के बीच में होते हैं ना, उनके पढ़ो, ज़्यादा नहीं, प्री और मेंस के बीच में, क्योंकि अब जैसे नेटो वाला क्वेश्चन था ना इस बार जो आया था और सी वाला आया था, दोनों अनएक्सपेक्टेड अनएक्सपेक्टेड क्वेश्चन थे, क्योंकि जी ट्वेंटी का उनको पूछना था या यूएसए और फ्रांस का पूछ सकते थे या ब्रिक्स का पूछ सकते थे, जो लास्ट में ये लोग पूछते आए हैं काफ़ी टाइम से, लेकिन इस बार इन्होंने ये पूछा है और ये क्वेश्चन तभी आंसर होंगे जब जब तक तुमने कोई एक्सपर्ट कुछ सोर्स पढ़ा हो, या फिर तुम हिंदू अगर वगैरह हिंदू वगैरह पढ़ रहे हो तो that's okay, अगर नहीं पढ़ रहे हो तो मैं बोल रहा हूँ कि इनको रेफर कर सकते हो, ठीक है। लास्ट है कि revision and way to remember things, ये एक ही लास्ट में वो है कि तुम्हें दो तीन बार एटलीस्ट रिवीजन करना पड़ेगा, और मुझे लग रहा है कि अगर तुमने तीन चार बार स्पेसिफिक चीज़ों का रिवीजन कर दिया ना तो तुम्हारी लगभग लगभग चीज़ें कवर अप हो जाएगी, ठीक है। तो ये तो हो गया ब्रॉडली कि तुम्हें कवर अप कैसे करना है, ठीक है, तुम्हारा कंटेंट हो गया, क्या क्या प्रिपेयर करना है, कैसे करना है। अब मैं जो दो हज़ार तेईस वाला पेपर है ना, उसको हम लोग डिस्कस करेंगे कि जो हमने चीज़ डिस्कस करी है वो कहाँ तक रेलिवेंट बैठ रही है, गेटिंग that first से लेकर लास्ट क्वेश्चन तक, ठीक है।
ये क्वेश्चन क्या बोल रहा है कि जुडिशियल इंडिपेंडेंस जरूरी है तुम्हारी एक लोकतंत्र के लिए, ठीक है, डेमोक्रेसी के लिए। अब इस क्वेश्चन को आप आर्टिकल से स्टार्ट कर सकते हो कि इंडिया में 124 से 147 तक जुडिशरी है, बोथ इंटीग्रेटेड एंड तुम्हारी इंडिपेंडेंट, ठीक है। ये एक हो गया आर्टिकल की इंपॉर्टेंस। बाकी तुम डेमोक्रेसी है, देखो यहाँ पे उन्होंने दो टॉपिक्स को इंटरलिंक किया है कि जुडिशरी एंड डेमोक्रेसी, दो टॉपिक्स हैं, ठीक है। अब तुम्हें क्या करना है, इन दोनों टॉपिक्स के सब कंपोनेंट को एक्सप्लोर करना है। डेमोक्रेसी में क्या आता है, सोशल जस्टिस, ठीक है, फंडामेंटल राइट्स। फिर तुम जुडिशरी को लाओ, क्या कर सकती है जुडिशरी, जुडिशियल रिव्यू के थ्रू फंडामेंटल राइट्स को सेफ गार्ड कर सकती है, जैसे आर्टिकल वो जो है सेक्शन 66 ऑफ ए वो हो गया। फिर ठीक है, फिर वो डॉक्ट्रिन ऑफ एसेंशियल प्रैक्टिस वाला हो गया, ठीक है। अगर इंडिपेंडेंट होगी तो ये सारे काम अच्छे से फ्री एंड फेयर वो बिना बाइस्ड के कर सकती है। <coughs> तुम एक एक एग्जाम्पल देते जाओ, ठीक है। डॉक्ट्रिन ऑफ एसेंशियली जैसे राइट टू इक्वलिटी वाला, ठीक है। फिर जुडिशियल एक्टिविज्म है, पीआईएल के थ्रू वो मतलब अपना जो सोशल जस्टिस है उसको सिक्योर कर सकती है, या सोशल ट्रांसफॉर्मेशनल वो लेके चेंज आ सकती है, जैसे इसमें ये डाल सकते हो 377 या फिर तुम्हारा ये नालसा एक्ट, ठीक है, नालसा जजमेंट वाला, ये चीज़ें डाल सकते हो, ठीक है। गेटिंग that, judgements भी काम आएंगे, ठीक है। दो टॉपिक्स आपस में इंटरलिंक हुए, प्लस इसमें आर्टिकल्स भी काम आएंगे। गॉट that. ये इजी क्वेश्चन था, who are the entitled, ये अपना नालसा का क्वेश्चन है, ये I think vision ने पूछा था उसमें अभ्यास में, और ये काफ़ी न्यूज़ में था। इसमें आर्टिकल तुम डालो थर्टी नाइन ए, स्टार्ट वहीं से करो, ठीक है। फिर रोल असेस करना है तो तुम आराम से कर सकते हो, एक बार ही देख लेना क्या उनका वो पैटर्न है। अगर आपको ये डीपीएसपी का आर्टिकल पता होता तो ये आर्टिकल आपको लगभग हाफ मार्क्स तो एक्स्ट्रा देगा बाकी सबसे, अगर तुमने पुटअप करा है तो। गॉट that, ठीक है। उसके बाद में आता है अर्बन। अब इसमें आर्टिकल्स भी डालो, सेवेंटी फोर्थ अमेंडमेंट डालो, अगर आर्टिकल पता हो तो वो डालो। पर्सपेक्टिव में मणिशंकर अय्यर का मैंने दिला, वो डाला था कि कैसे कैसे पर्सपेक्टिव डाल सकते हो, ठीक है। डेटा में डालो, I think two percent है जो ये खुद अपना वो नहीं, टू नहीं वो है फाइव परसेंट खुद जनरेट करते हैं और नाइन्टी फाइव परसेंट डिपेंड है, ठीक है। एक नीति आयोग का वो है पर्सपेक्टिव डालता है कि वो लॉ इक्विलिब्रियम ट्रैप से निकल रहे हैं, ठीक है, लॉ इक्विलिब्रियम ट्रैप, हाँ हो गया। फिर जीएसटी का डाल सकते हो कि जीएसटी की वजह से जो ऑक्ट्रॉय टैक्स था वो इनका मतलब एक तरीके से आ, वो हो गया, श्रिंक हो गया, ठीक है, उसमें सब मिस, आ, उसके अंदर ही आ गया जीएसटी के अंदर। गॉट that. तो ये सारे पॉइंट्स हो गए, ठीक है। फिर तुम्हें वे फॉरवर्ड दे दो कि यहाँ पे तो ये है ना कि फंक्शनलिटी और तुम्हारा फाइनेंशियली दोनों पॉइंट एक्सप्लोर करने हैं। फंक्शनलिटी में तुम डालो कि जैसे जल बोर्ड आता है, ठीक है, तो ये क्या कर रहा है, वाटर का मतलब वाटर की जो नीड्स है वो उनको फुलफिल कर रहा है, ठीक है। फिर तुम्हारा आता है जैसे ये वो है रूरल डेवलपमेंट अथॉरिटी, वो तो चलो उसमें आ गई, और भी है जो अर्बन बॉडीज़ है, पैरास्टल बॉडीज़ है जो अफेक्ट कर रही है इनके फंक्शनिंग को, और फाइनेंशियल तुम डाल सकते हो, ठीक है। आर्टिकल डाल दिया, एग्जाम्पल डाल दिया, जजमेंट्स इसमें कुछ आएंगे नहीं, पर्सपेक्टिव डाल दिए एम मणिशंकर अय्यर कमेटी के, ठीक है। बाकी वे फॉरवर्ड तुम सेकंड ईयर से वगैरह उन सबके दे दो। गॉट that. यहाँ पे देखो उन्होंने क्या किया, ब्रिटिश एंड इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन को क्या किया, पार्लियामेंट से कंपेयर किया। कल को वो लोग जुडिशरी से करेंगे, ठीक है, सेपरेशन ऑफ पावर से करेंगे, गेटिंग that. फिर को क्या करेंगे तुम्हारा उससे कर सकते हैं कि जुडिशरी, जुडिशरी हो गई, सेपरेशन ऑफ पावर हो गया, ब्रॉडली लेजिस्लेचर से कर सकते हैं, ठीक है, एग्जीक्यूटिव से कर सकते हैं, ये तुम्हें चीज़ें ध्यान में रखनी है। गॉट that? Easy question है, हो जाता। ठीक है, देखो रोल ऑफ प्रिजाइडिंग ऑफिसर्स, तो इसमें आप 178 वाला आर्टिकल डालो, बाकी तुम बेसिक यहाँ पे तुम्हारा काम आता है लक्ष्मीकांत, उसमें रोल पूछा है तो रोल में तुम सारा डाल लो कि वो क्या क्या काम करते हैं। ठीक है, इजी क्वेश्चन है। यहाँ पे क्या है, ये क्वेश्चन देखो क्या बोल रहा है कि जो अपना डेवलपमेंट प्रोसेस है ना, that has been the inadequate attention paid to the human resources development in India, suggest measures. पहले आपको दिख-, दिखाना है कि एस डी आई कैसे कम हुआ। अब इस, इस क्वेश्चन में आप कम से कम पाँच छः छः डेटा डालो। अब छः डेटा डालने कैसे है वो मैं आपको ब्रीफली एक्सप्लेन कर देता हूँ। जैसे फॉर एग्जांपल तुम एक लिख रहे हो, वीमेन को लिख रहे हो, ठीक है, तो यहाँ पे डालो कि बीस परसेंट ही एल एफ पी आर है। ठीक है, फिर क्या डेटा डाल सकते हो, जो एस डी आई वाली रिपोर्ट है वो एक सौ बत्तीस रैंक इंडिया की है। ठीक है, ये इंट्रो में आ सकता है, गॉट that. ठीक है, या फिर तुम इंट्रो में वो, I think मैंने इसका इंट्रो वो डाला था कि अमर्त्य सेन की एक बुक है uncertain glory of, uh, glory of India, India and its contradiction, तो उसमें ही एक्सप्लेन की, उम, जो इंडिया के क्या कॉन्ट्राडिक्शन है, मतलब इंडिया ने इकॉनमी को तो बूस्ट कर लिया, इमर्जिंग इकॉनमी है, सेक्युलर कंट्री है, डेमोक्रेटिक है, बट उनका जो, अ, वो है सोशल जस्टिस वाला डोमेन है वो बहुत वीक है, मतलब से-, वो जो अपना हेल्थ एंड एजुकेशन क्राइसिस से निकल रहा है। ठीक है, इसमें तुम एजुकेशन का डालो, एजुकेशन क्राइसिस, उसमें एक एग्जाम्पल डाल दो, एग्जाम्पल या डेटा डाल दो असार का, ठीक है, असर सर्वे सबको पता है। ठीक है, हेल्थ का डालो, एक हेल्थ का डेटा डाल दो कि हेल्थ का स्टेटस अभी भी डाउन है। ठीक है, फोर्टी एट परसेंट तुम डाल दो कि वो है अपना, उम, आउट ऑफ पॉकेट एक्सपेंडिचर। ठीक है, फिर तुम पीएससी की हालत डाल दो, कोविड का एग्जाम्पल दे दो, चार पॉइंट हो गए और चार पॉइंट में चार एग्जाम्पल हो गए। ठीक है, फिर तुम डालो इनका हंगर एंड इनका डेटा। ठीक है, हंगर का डेटा डाल, हंगर एंड पॉवर्टी डाल दो, पॉवर्टी का, ठीक है, फिफ्टीन पॉइंट फाइव परसेंट ये जो इस बार latest I think fourteen point six eight है एम पी आई का। ठीक है, पॉवर्टी हंगर हो गया। फिर एस डी आई में कोई एक एस डी आई ले लो, वाटर का ले लो, वो भी ह्यूमन डेवलपमेंट आएगा, वॉच वाला इंडेक्स जो वॉश है, ठीक है, उसमें तुम वाटर अवेलेबिलिटी का डाल सकते हो कि सिक्स हंड्रेड मिलियन पीपल। ठीक है, फिर स्किल का डालो, ठीक है, स्किल में क्या डाल सकते हो, एक एग्जाम्पल नहीं डेटा डाल सकते हो कि वो फोर्टी सेवन परसेंट लोग ही एम्प्लॉयबल हैं। ये डेटा की जो लिस्ट है ना वो मैं अभी कंपाइल कर रहा हूँ बहुत हॉलिस्टिकली, क्योंकि जो मार्केट में डेटा की लिस्ट है ना वो बहुत ही अधूरी है, मतलब उसमें कुछ चीज़ों के डेटा है, कुछ चीज़ों के बहुत रिडंडेंट डेटा है, कुछ चीज़ों के बहुत पहले के डेटा है और बहुत बेसिक डेटा दिए हुए हैं। जो लेटेस्ट और जो करंट डेटा है ना वो नहीं दिया हुआ। ठीक है, तो वो मैं कंपाइल करके डाल दूंगा। फिर तुम रीजनल वाइज आ सकते हो, जियोग्राफिकल, जैसे क्या है राजस्थान में पैंसठ परसेंट गरीबी है, इकसठ परसेंट तुम्हारा बिहार में, लेकिन केरला में गरीबी बहुत कम है। एजुकेशन का डाल सकते हो केरला और इनमें, बीमारू स्टेट्स का डालो। ठीक है, कितने पॉइंट्स बन जाएंगे, गेटिंग that. तो this is how you need to approach a question, जिसमें एग्जाम्पल डेटा और सब कुछ आ जाए। गॉट that, easy question था। ठीक है, ये कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया, ये I think vision वालों ने पूछा था और इस बार न्यूज़ में था। और यहाँ पे इन्होंने पूछा refer to the recent judgments, तो ये है कि तुम ऑब्वियसली एम एन सीज पूछा है तो बड़ी ब्रॉड वाली एम एन सीज तुम्हें डालनी है, अमेजन है, गूगल है, इन सब में तो फाइन लगाया होगा अगर तुम्हें नहीं भी पता हो तो। ठीक है, ईजी क्वेश्चन है, हो जाता। ठीक है, ई गवर्नेंस वाला बहुत ईजी क्वेश्चन है, लेकिन इन्होंने क्या पूछा है कि इफेक्टिवनेस, ट्रांसपेरेंसी एंड अकाउंटेबिलिटी, इन तीनों चीज़ों को आपको एक्सप्लेन करना है। एग्जाम्पल क्या देने, जैसे तुम डीबीटी का दे सकते हो कि उसने I think two point two seven lakh crore save किया है गवर्नमेंट का। ठीक है, उसने ट्रांसपेरेंसी बिल्टअप करिए, ठीक है। तुम और क्या कर सकते हो कि प्रो पीपल है, ये कुछ कीवर्ड्स यहाँ पे यूज़ कर सकते हो, कीवर्ड्स की इंपॉर्टेंस बहुत ज़्यादा है, ठीक है। ये हो गया। उसके बाद में यहाँ पे बोला व्हाट इनएडिक्वेसीज, ठीक है, ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। ये क्या है, इसमें आपको डेटा तीन चार डेटा डालने पड़ेंगे। कौन से डेटा, तुम ये डाल सकते हो एन एफ, इसका एन एफ एच एस, इसका data I think four fifty four million, अरे फिफ्टी फोर परसेंट वुमेन ने ओनली, उनके पास इंटरनेट नहीं है, ऐसा कुछ एक करके डेटा, उनको एक बार ही देख लेना, मैं जस्ट आपको हिंट दे रहा हूँ, ठीक है। फिर तुम जैसे इसमें एक और डेटा था कि फोर्टी परसेंट ही स्किल्ड है, स्किल्ड नहीं फाइन वो डिजिटल लिटरेट है, ठीक है। नाइन्टी परसेंट लोगों में अवेयरनेस ही नहीं है, फ्रॉड हो रहे हैं उनके साथ, ठीक है। फिर तुम डालो डेटा प्राइस वाला, ठीक है, कोविन लीक वाला डाल दिया, कोविन का डेटा। फिर ठीक है, ये हो गया अपना, उस टाइम एक ऐप आया था आरोग्य सेतु वाला, ठीक है, उसमें इश्यू था, ठीक है, ये डाल दो। डेटा प्रोटेक्शन लॉ नहीं है इंडिया में, ठीक है। फिर जेंडर इक्वलिटी डाल दी, रूरल अर्बन डिवाइड डाल सकते हो, ठीक है। उसमें डाल दो कि only forty seven percent rural area है जिसमें दस घंटे से ज़्यादा इलेक्ट्रिसिटी रहती है। ये कुछ डेटा है जो मैंने मेंस के टाइम प्रिपेयर किए थे और इस क्वेश्चन में यूज़ भी किए थे इन सब क्वेश्चन पे। तो मेरा पॉइंट क्या है, डेटा, एग्जाम्पल्स, कीवर्ड्स, कीवर्ड्स क्या आएंगे, प्रो पीपल, एंड लास्ट में जैसे कंक्लूजन आ सकता है कि we need to turn this divide into dividend, ठीक है, डिवाइड टू डिविडेंड, ठीक है। And also we need to focus on e governance to make it enabler, facilitator and ऐसा कुछ था, एक मैंने तीन चार लाइन का बनाया था, वो एग्जैक्टली यहाँ पे डाल दिया। तो मेरा पॉइंट क्या है कि तुम्हें इन सब चीज़ों से फोकस करना है, ठीक है। फिर आता है पर्सपेक्टिव्स का। सेकंड एआरसी का एक पर्सपेक्टिव था कि ये क्वांटिटी में ज़्यादा बिलीव कर रहा है, क्वांटिटी ओरिएंटेड है रादर देन क्वालिटी ओरिएंटेड है, ठीक है, more concern with the computerization rather than the result या आउटकम, ठीक है। ये दो पर्सपेक्टिव आ गए, एग्जाम्पल आ गया, डेटा आ गया एंड वे फॉरवर्ड आ गया सेकंड एआरसी का, और तीन चार वो आ गया, क्वेश्चन की डिमांड फुलफिल हो गई। तो मुझे लग रहा है कि एक, एक एक्सटेंट तक हमारा आंसर ऑब्जेक्टिव बन जाएगा। गॉट that? ये इजी क्वेश्चन हो जाता, ठीक है। ये यहाँ पे पहले तुम्हें इसके एग्जाम्पल देने पड़ेंगे कि स्किल्ड न्यू हाइट्स इनके डाल सकते हो, जैसे पॉलिटिकल में उन्होंने जैसे जैसे अपना यूके के प्राइम मिनिस्टर है सुनक, ऋषि सुनक, फिर तुम्हारा कमला हैरिस वगैरह है, इनका डाल दो, ठीक है। यूके की जो हाउस ऑफ कॉमन्स में उसमें पंद्रह लोग इंडिया के हैं, ठीक है, और दूसरे हाउस में पच्चीस लोग इंडिया के हैं, ठीक है। ये सारे डेटा याद करके गए थे उस टाइम, तो ठीक है, याद थे तो वो कोई इशू नहीं है। फिर तुम डाल दो कि ऑस्ट्रेलिया में सेवन पॉइंट सेवन बिलियन लोग हैं और मिलियन लोग हैं इंडिया के, यूएस में आई थिंक सिक्स मिलियन है, और यूके में आई थिंक टू पॉइंट थ्री है, ऐसा कुछ था। एक डेटा मैंने याद किया था, अभी मेरे को एग्जैक्ट डेटा याद नहीं है, बट मैं एक आपको पर्सपेक्टिव दे रहा हूँ कि ऐसे लिखना है, ठीक है। फिर तुम्हारा एटी थ्री बिलियन वाला वो रेमिटेंसेज वगैरह आ रही है, ठीक है, ये डालो, ठीक है। फिर उन्होंने बोला कि describe its impact and political benefit for India, India के लिए क्या होंगे, इन दोनों को सेग्रीगेट करके लिख लो। लास्ट में एक अभी कमेंट ही बनी थी इन्वायर पार्लियामेंट की, उसने कुछ रिकमेंडेशन दिए थे, वो तुम यूज़ करके वे फॉरवर्ड में डाल सकते हो। गॉट दैट? ईजी क्वेश्चन है, हो जाता, ठीक है। अब ये देखो, ये क्वेश्चन इन्होंने पूछा है कि आर्टिकल इक्कीस वाला, अनलेस एंड अनटिल तुमने कुछ कीवर्ड्स नहीं यूज़ किए ना, तो कीवर्ड्स और सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट्स, तो इतना स्पेसिफिक आंसर नहीं बनेगा। जैसे पीएम भगत वाला वो डाल सकते हो कोर्ट, और मैंने यहाँ पे जैसे आर्टिकल 21 के वो कुछ जजमेंट लिखे हैं, जैसे मेनका गांधी से है, ओल्गा तेलीज है, तुम्हारा ये पश्चिम बांगा खेत मजदूर वाला है, एम सी मेहता का राइट टू इन्वायरमेंट, ठीक है, ये मुलिन एडमिनिस्ट्रेटर, ये है राइट टू स्पीडी ट्रायल, ठीक है, डी के बसु वाला हो गया कस्टोडियल डेथ, ठीक है, विशाखा गाइडलाइन हो गया, आर टी हो गया, ये हो गया अपना national food security act, Navjot Singh Johar वाला हो गया, पुट्टास्वामी हो गया, फिर तुम ये डाल सकते हो अपने लेटेस्ट केस नालसा वाला हो गया, एंड और तो ब्रॉडली एक दो पर्सपेक्टिव डाल दो, तभी जाके तुम्हारा क्वेश्चन हॉलिस्टिक बनेगा, बाकी सबसे थोड़ा सा डिफरेंट बनेगा। I hope you got that, you got my point, ठीक है। उसके बाद में अपन आते हैं हम्म, इसमें क्वेश्चन में, ठीक है, वही है ऊपर डिस्कस किया था, कॉन्स्टिट्यूशनल पर्सपेक्टिव क्या है, रिलेवेंट केस लॉज, यहाँ पे आपको वुमेन के रिलेटेड सारे केस लॉज डालने पड़ेंगे, ठीक है, ये हो गया। अब इस क्वेश्चन में क्या है कि account for the legal and political changes, all तो आपको पता है, बट इसमें आप एग्जाम जो अपन ने डिस्कस करा है ना ऊपर कंटेंट में, वो सारा एस्पेक्ट लेके आओ। जैसे डेटा में कुछ ऐसा है नहीं अपने पास डेटा, लेकिन एग्जाम्पल में है, जैसे आ, इसके बाद में क्या हुआ, नाइनटीन नाइनटी नाइन्टी के बाद क्या हुआ कि जो प्रेसिडेंट का रोल है ना वो थोड़ा एक्टिव हो गया, मतलब प्रेसिडेंट बिकम थी मोर एक्टिव, जो एग्जीक्यूटिव है ना वो एक एक्टिव रोल प्ले करने लग गया। जैसे के आर नारायण ने, I think उनकी गवर्नमेंट थी कल्याण, कल्याण सिंह की, उनका जो प्रेसिडेंट रूल का रिकमेंडेशन था वो उन्होंने रिकन्सिडरेशन के लिए भेज दिया, तो फिर वो कभी आया ही नहीं वापस। तो ये एग्जाम्पल डाल सकते हो। फिर सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट डालो, बोमानी वगैरह, ये सारे केस, ठीक है। बाकी एक्टिव रोल हो गया, कोलिशन पार्टी हो गई, ठीक है, ये सारा तो आप लिख देते, but the thing is example आ गया, आर्टिकल आ गया, ठीक है। और अगर आपको डेटा पता होना कि कहाँ कहाँ पे यूज़ हुआ है, ठीक है, और लास्ट में तुम क्या डाल सकते हो कि वे फॉरवर्ड क्या हो, सुप्रीम कोर्ट का ही कोई केस की सेइंग्स डाल सकते हो कि भाई स्पेरिंगली यूज़ हो, या रेयरेस्ट ऑफ the rarest की उस, उसमें केस में यूज़ हो, कोऑपरेटिव फेडरलिज्म हो, इन सब पे बात कर सकते हो। गॉट that. ये देखो सिविल सोसाइटी का बोला है विमेन में, ठीक है, विमेन का कैसे वो पार्टिसिपेटिव जो पार्टिसिपेशन है वो इफेक्टिव बना रहे। I hope you are getting the inter topic linkages, ठीक है। उसके बाद में जीएसटी रिपीटेड है, I think 2017 में पूछा था, ईजी क्वेश्चन है, इसमें थोड़ा सा आपको वही है कि कीवर्ड्स वगैरह वो लिखने थे और ब्रॉडली इसके फीचर्स लिखते थे तब भी हो जाता, ठीक है। पार्लियामेंट का क्वेश्चन हर साल आता है, सॉरी कमिटीज़ का एक साल से छोड़ के एक साल, इसमें स्ट्रक्चर बताना था और डेटा बताने थे। इस क्वेश्चन में डेटा is more important, जैसे कमेटी को कितना बिल रिफर हो रहा है, मैंडेटरी प्रोविजन नहीं है कमेटी को रिफर करने का, ठीक है। वहाँ की अराउंड जो बोहरा कमेटी ने बोला है कि तुम्हारा फोर्टी थ्री परसेंट, ये ए डी आर का भी डेटा है कि वो है क्रिमिनल एस्पेक्ट है, ठीक है। फिर only seven out of five forty five जो एम एल ए हैं उनकी प्रेजेंस है हंड्रेड परसेंट, गेटिंग that. तो इनका डालो, एबसेंटिज्म बहुत ज़्यादा है, रिसर्च स्टाफ उनका सपोर्ट नहीं है, ठीक है। बाकी ये डाल दो कैपेसिटी बिल्डिंग वगैरह नहीं है, तो इनका ब्रॉडली डालना है कि क्या क्या इश्यूज हैं, क्या क्या बिल्स का डाल सकते हो, जैसे आरटीआई बिल एक दिन में पास हो गया, बजट का इतना अच्छे से पास नहीं होता, फिर ये यूएपीए वगैरह है, ठीक है, इन सब का बिल हो गया, फार्म बिल हो गया एक दिन में पास हो गया, ऑर्डिनेंस ऑर्डिनेंस का पाथ चूज़ किया जा रहा है रादर देन कमेटी को बिल्टअप किया जा रहा है, गॉट that, ठीक है। ये इजी क्वेश्चन था, हो जाएगा। आ, उसका पूछा था डेवलपमेंट एंड वेलफेयर स्कीम्स वाला वल्नरेबल सेक्शन का, ठीक है। स्किल है, इसमें आपको डेटा बताने थे कि इंडिया का क्या स्किल का वो है, जैसे प्रधानमंत्री जो है कौशल विकास योजना है, उसमें I think six sixty six है या टू करोड़ लोग हैं, मतलब कुछ ऐसा है, दो करोड़ लोग हैं जिनको उन्होंने स्किल प्रोवाइड करी है। तो ये बिगनिंग में बता सकते हो कि कैसे। फिर इश्यूज बता दो कि क्वालिटी ओरिएंटेड नहीं है, क्वांटिटी ओरिएंटेड है, लेबर इंटेंसिव सेक्टर में नहीं है। फिर तुम्हारा जो स्किल का वो है, मतलब एक डिमांड ओरिएंटेड नहीं है, ठीक है, सप्लाई ओरिएंटेड है, डिमांड क्या है मार्केट की उसके बेसिस पे नहीं है, ठीक है। तुम ये सब कुछ डाल सकते हो। एंड लास्ट में बिटवीन लिंकेजेस, ईजी क्वेश्चन है, but what I am saying कि ये तुम्हारा क्वेश्चन बाकी से अलग क्यों बनाएगा अगर तुमने डेटा डाला तो अच्छे से। गॉट that, ठीक है। नेटो ये वही है, तुम डाल सकते हो। I R के क्वेश्चन में हमेशा पूरा ब्रॉड पर्सपेक्टिव डालो, इकोनॉमी से लेके कल्चर से लेके तुम्हारा पीपल टू पीपल से लेके डिफेंस से लेके टेक्नोलॉजी से लेके सारा पॉइंट्स डालो, तभी जाके तुम्हारा क्वेश्चन होलिस्टिक बनेगा। इसमें देखो क्वेश्चन क्या पूछा, what is your opinion. जब भी आपकी ओपिनियन पूछे ना, तब आपकी ओपिनियन यस भी होगी, हाँ भाई सही भी है, नो भी होगी, क्योंकि क्या है ना कि नाटो अगर स्ट्रांग हो रहा है, ठीक है, और यूएस यूरोप की स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप वो हो रही है, तो इसमें एक सुहासिनी हैदर का एक I think mains और प्री के बीच में एक आर्टिकल आया था, सी साइड की भाई यूएस का एक एक्सेप्शनलिज्म वो है इंडिया के लिए, ठीक है, एक, एक इनका एक वे है डील करने का, ठीक है। उन्होंने एस फोर हंड्रेड के लिए भी यूएस को एक एक्सेप्शनलिज्म, इंडिया को एक्सेप्शनलिज्म उसमें दिया है, ठीक है। तो ये जो एक्सेप्शनलिज्म वाला जो एस्पेक्ट है ना, वो कभी भी चेंज हो सकता है। मतलब यूएस का एक फिकल नेचर है, वो कभी भी, जैसे पाकिस्तान के साथ उसके रिलेशन देख लो, चाइना के साथ देख लो, गेटिंग that. तो यूएस और यूरोप को अगर स्ट्रेटजिक मतलब वो हो रहे हैं ना, स्ट्रांग हो रहे हैं, तो एक, एक एक्सटेंट तक इंडिया को बेनिफिट भी है, लेकिन साथ साथ में घाटा भी है, क्योंकि अल्टीमेटली जैसे क्वाड में जब इंडिया ने क्वाड ज्वाइन किया था तो चाइना ने ये अपनी गलवान वाला जो इशू है वो रेज़ कर दिया, मतलब वो वहाँ पे उनके अपने जो भी ट्रुप्स वगैरह थे उनको मोबिलाइज करना स्टार्ट कर लिया, वहाँ पे डिस्प्यूट वाला तुम्हें पता ही है, तो वो एंड टाइम में हुआ था जब क्वाड हुई थी, गेटिंग that. तो अपना जो इमीडिएट नेबर है ना, दोनों जो 2.5 उनको कुछ बोलते हैं, मतलब दोनों साइड से जो अपना स्ट्रेटजिक थ्रेट है वो और ज़्यादा, मतलब जो चाइना की असर्टिव नेचर है, जो असर्टिव जो एक्सपेंशनिज्म वाला जो चाइना का नेचर है वो और इंक्रीज़ हो सकता है इंडो पैसिफिक में और इंडिया के बॉर्डर्स एरियाज़ में, ठीक है। तो तुम ये डाल सकते हो रशिया को अफेक्ट करेगा, इंडिया रशिया की रिलेशन अफेक्ट करेगा, ऊपर से तुम यूएसए पे भरोसा नहीं कर सकते हो, ठीक है। यूएसए एक, एक ऐसा कंट्री है पूरे वर्ल्ड में जो अपना इंटरेस्ट देखता है बस, उसको अगर इंडिया से सर्व होता है इंडिया को यूज़ करेगा, चाइना से हो रहा है चाइना को यूज़ करेगा, पाकिस्तान से हो रहा है तो पाकिस्तान को यूज़ करेगा, ठीक है, गॉट that. तो इसमें दोनों पर्सपेक्टिव डालने पड़ते हैं। अब ये है, ये क्वेश्चन वही है अनएक्सपेक्टेड क्वेश्चन था, बट तुम कुछ चीज़ें डाल सकते थे जैसे ये मारपोल वाली वगैरह है। लेकिन इसमें मैं आपको एक चीज़ बोलूँगा कि ऐसे क्वेश्चन जब भी आते हैं ना, यहाँ पे बोला कि प्रोटेक्शन ऑफ इन्वायरमेंट, तो अब आप थोड़ा सा माइंड लगाओ कि इन्वायरमेंट इश्यूज़ क्या हो सकते हैं सीज़ में। जैसे सी का पूछा था ना, क्या हो सकते हैं, ऑयल स्पिल हो सकता है। अब तुम सोचो कि कोई ट्रीटी तुम्हें पता है ऑयल स्पिल की रिगार्डिंग, वो लगभग आईएमओ ही होगा उसका मतलब, या सेक्रेटेरिएट प्रोवाइड करेगा, या उसने गाइडलाइन की है, या ड्राफ्ट किया है, कुछ भी। फिर तुम देखो प्लास्टिक का, कि ओशन प्लास्टिक वाली प्रॉब्लम हो रही है तो इसने कुछ किया होगा, ठीक है। ब्रॉडली ये हो गया। फिर तुम्हारा ये हो सकता है कि तुम और तो इसमें क्या इशू डाल सकते हैं, डीप सी माइनिंग वाला चल रहा है, डीप ओशनिक माइनिंग वाला इशू, ठीक है। फिर तुम इसमें वो आ सकता है मैरीटाइम सिक्योरिटी पायरेसी वगैरह, ये हो गया, सी लाइन ऑफ कम्युनिकेशन का थ्रेट हो गया, ठीक है। ये तुम्हारे डिजास्टर वगैरह बढ़ रहे हैं, ठीक है। मैरीटाइम सेफ्टी में तुम और डाल सकते हो, जैसे ये ऑर्गेनाइज क्राइम है वो बढ़ सकते हैं, ठीक है। तो उन सब का डालो कि इन सारे डोमेन्स में इन्होंने काम किया है। जैसे तुम्हें शिपिंग का वो है, शिपिंग का आई थिंक एक मारपोल करके इन्होंने वो लेके आया हुआ है, ठीक है। शिपिंग का भी कुछ इन्होंने एक किया हुआ है, मेरे को एग्जैक्टली नहीं पता, बट अब I am saying कि अगर आपको नहीं पता है, जैसे ये क्वेश्चन किसी ने प्रिपेयर प्रिडिक्ट भी नहीं किया था और प्रिपेयर भी नहीं करके गए थे, तो इस टाइप के क्वेश्चंस में हमेशा ध्यान रखो, इन्वायरमेंट को ब्रेक करो और लगभग लगभग हर चीज़ें I M O ने कहीं ना कहीं उन्होंने रोल प्ले किया होगा। मान लो क्वेश्चन आता है कि इन्वायरमेंट प्रोटेक्शन में तुम्हारा यू एन ई पी ने क्या किया है, अगर तुम सोचोगे ना तो यू एन ई पी ने लगभग लगभग हर चीज़ में वो किसी में सेक्रेटेरिएट प्रोवाइड कर रहा है तो किसी में फंडिंग प्रोवाइड कर रहा है, गेटिंग दैट। फिर I think U N clause भी में भी I M O का रोल है, फिर तुम I M O का उसमें डाल सकते हो कि डिजास्टर मैनेजमेंट वगैरह में वो रोल प्ले कर रहा है नहीं कर रहा है, ठीक है। बायोडाइवर्सिटी को सेफ गार्ड करने के लिए क्या कर रहा है, ठीक है। तो my point is unexpected question को कैसे बनाना है, प्लस जो मैंने ऊपर डिस्कस करे ना ब्रॉड पर्सपेक्टिव्स, उन पे काम करो। अगर तुम उन पे काम कर लिए हो, इतना सब कुछ कर लिया है, तब आपको क्या करना है कि आपको आंसर्स लिखने हैं, मतलब आंसर राइटिंग प्रैक्टिस करनी है। आंसर राइटिंग में इन सारी चीज़ों को डालना है कि मैंने जो एस्पेक्ट टच किया है ना कि आपका आंसर 80% तक ऑब्जेक्टिव आंसर बने, ठीक है। जैसे ये सारी चीज़ें आपकी आनी चाहिए जब आप आंसर एक प्रिपेयर कर रहे हो ना कि उसमें तुम्हारा लक्ष्मीकांत का बेसिक नॉलेज अगर पूछा है तो आ जाना चाहिए, ठीक है। कॉन्स्टिट्यूशनल आर्टिकल्स वार्टिकल्स आने चाहिए, सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट्स आने चाहिए, ठीक है, एग्जाम्पल्स आने चाहिए, एस एच जी वगैरह इनके मैंने एग्जाम्पल बता दिया आपको, ठीक है। ऐसे ये तो हो गया ब्रॉड टॉपिक, डेटा आना चाहिए, पर्सपेक्टिव्स आना चाहिए, इंट्रा टॉपिक, और ये तो आपकी अंडरस्टैंडिंग है, मैपिंग आनी चाहिए। I R में डिप्लोमेट अगर ओ आर एफ के कुछ आर्टिकल्स है, जैसे सुहासिनी हैदर का इस बार उन्होंने बोला था कि U S and India has relay नहीं, यू एस और इंडिया की रिलेशन हैज़ शिफ्टेड फ्रॉम मेरी, ऐसा कुछ था, एक अच्छा सा मतलब उनका पर्सपेक्टिव था कि बिगनिंग से था कुछ सबमिट बेस्ड, हाँ सबमिट लेवल टू ये अपना न्यूक्लियर बेस्ड टू यहाँ पे अभी डिफेंस और मिलिट्री बेस्ड, मतलब ऐसा कुछ था। तीन लाइंस में उन्होंने तीन एक सेग्रीगेशन में वो किया था कि समिट लेवल से लेके न्यूक्लियर डिप्लोमेसी से लेके अभी तुम्हारा मोर ऑफ मैरीटाइम वो अपना बायलेटरल ट्रेडिंग और ये अपना मिलिट्री लेवल पे वो वो हो रहा है, अपना रिलेशनशिप हो रही है, ठीक है। जैसे उन्होंने बोला है, हाँ, अपना सी राजा ने बोला है कि यूएस और इंडिया की डिफाइनिंग पार्टनरशिप है इन ट्वेंटी सेंचुरी, ठीक है। तो इंट्रो में ये चीज़ डालो, got that, revision is the only way thing जो आपको लास्ट में प्रोड्यूस करवाएगी, ठीक है। बाकी कुछ और इशू हो इस पर्टिकुलर जी एस टू के रिलेटेड तो आप कमेंट्स में कर लेना। बाकी अगर आपको जी एस वन का चाहिए, जी एस थ्री या जी एस फोर के रिगार्डिंग सिमिलर स्ट्रेटजी और अप्रोच चाहिए तो प्लीज़ कमेंट बिलो, उसके अकॉर्डिंग मैं आपका एक कॉम्प्रिहेंसिव वीडियो बना के डाल दूंगा, ठीक है। Thank you so much for the watching, मिलते हैं अगले वीडियो में।